हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का हमारा अपना YouTube channel YRS Class में स्वागत है। तो आइए आज हम चलते हैं एक नए चैप्टर की तरफ आगे बढ़ेंगे। चैप्टर का नाम है त्रिकोणमिति, Class 10 त्रिकोणमिति। तो यहाँ से प्रश्न नंबर एक कह रहा है, त्रिभुज ए बी सी में समकोण जिसका कोण बी समकोण है, ए बी बराबर चौबीस सेंटीमीटर और बी सी बराबर दिया सात सेंटीमीटर, निम्नलिखित का मान ज्ञात करना है। तो प्रश्न नंबर एक कह रहा है, सामने आपके है, त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, ए बी बराबर चौबीस सेंटीमीटर और बी सी बराबर सात सेंटीमीटर है, निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। तो पहले हम समझते हैं किसे कहते हैं समकोण त्रिभुज। ऐसा त्रिभुज जिसका एक कोण नब्बे अंश रहे, क्या रहे, जिसका एक कोण नब्बे अंश रहे, ऐसा त्रिभुज जिसका एक कोण नब्बे अंश हो उसे समकोण त्रिभुज कहते हैं। अगर हम यहाँ पर एक त्रिभुज बनाएं सामने आपके, ये सामने, ठीक, इसका नाम रखेंगे हम यहाँ से ए बी सी। तो कोण यहाँ बन रहा है ना, लंब यहाँ पर है। बच्चों अब समझना यहाँ से, जो ऊर्ध्वाधर रेखाएं होती हैं, क्या रेखा ए बी है ना, इस ए बी को हम क्या कहते हैं, लंब कहते हैं। यानी जो ऊर्ध्वाधर रेखाएं होती हैं उसे क्या कहते हैं, लंब। यानी लंब क्या है, ए बी है, लंब क्या है, ए बी है। जबकि जो क्षैतिज रेखाएं होती हैं उसे कहते हैं आधार। क्या है, बी सी है ना, इसे क्या कहेंगे हम, आधार। जबकि नब्बे अंश कोण के सामने की भुजा को हम क्या कहते हैं, कर्ण। यानी कोण बी है, सामने भुजा क्या, ए सी, इस ए सी को हम क्या कहेंगे, कर्ण कहते हैं। यानी ऐसा त्रिभुज जिसका एक कोण नब्बे अंश हो उसे समकोण त्रिभुज कहते हैं। त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, ए बी बराबर चौबीस सेंटीमीटर, बी सी बराबर सात सेंटीमीटर है, तो निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। यानी पहला कह रहा है साइन ए, दूसरा कह रहा है कॉस ए, फिर दूसरा पार्ट है साइन सी और दूसरा कह रहा है कॉस सी का मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले हम एक त्रिभुज बनाते हैं। क्या बनाएंगे, एक त्रिभुज बनाएंगे। ये क्या है आपका, एक त्रिभुज माना गया, ठीक। त्रिभुज कैसा कह रहा है, ए बी सी क्या एक आपका त्रिभुज है ना, ए बी सी क्या एक, इसकी हम ए मानेंगे, इसे बी मानेंगे, इसे सी, और कोण क्या है, बी समकोण है ना, तो यहाँ पर मानेंगे कोण बी। कोण बी क्या है आपका, नब्बे अंश हो गया। मैंने आपको बताया था जो ऊर्ध्वाधर रेखाएं होती हैं उसे लंब कहते हैं, जो क्षैतिज रेखाएं होती आधार कहते हैं, जबकि नब्बे अंश कोण के सामने भुजा को हम कर्ण कहते हैं। तो यहाँ पर आपको मान दिया है, ए बी दिया है चौबीस सेंटीमीटर, ए बी क्या है, लंब है ना, तो लंब का मान क्या दिया है, चौबीस सेंटीमीटर दिया है।
क्या दिया? चौबीस सेंटीमीटर। अब कह रहा है बीसी, बीसी क्या है? यहाँ पर आधार है ना, जो क्षैतिज रेखाएं होती हैं उसे आधार कहते हैं। आधार का मान दिया सात सेंटीमीटर। क्या दिया है? सात सेंटीमीटर। अब हम समझते हैं समकोण त्रिभुज में लंब का मान दिया चौबीस दिया है, आधार दिया है सात, जबकि हम हमें कर्ण निकालना है, बगैर कर्ण को निकाले हम अन्य भुजा को अन्य त्रिकोणमितीय फलन का मान नहीं निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर एक गणितज्ञ हैं जिनका नाम है पाइथागोरस। क्या है? पाइथागोरस। यानी पाइथागोरस ने समकोण त्रिभुज के संबंध में एक फार्मूला दिया, ठीक, जिसका फार्मूला होता है पाइथागोरस प्रमेय, यानी कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। इसको तब लगाया जाता है जब समकोण त्रिभुज में दो भुजा का मान दिया हो और तीसरी भुजा का मान ज्ञात किया जाए तब, ठीक। तो यहाँ लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में कोण बी बराबर नब्बे अंश, अर्थात इसे हम समकोण कहते हैं ना, यानी नब्बे अंश कोण को हम क्या कहते हैं? समकोण कहते हैं। क्या कहते हैं? समकोण। अब ए बी का मान क्या दिया है? जो ए बी है ना, ये कैसी रेखा है? ऊर्ध्वाधर रेखा है ना, इसे क्या कहेंगे? लंब कहेंगे। यानी ए बी क्या है? सात चौबीस सेंटीमीटर। कितना है? चौबीस सेंटीमीटर। इसे क्या कहते हैं हम? लंब कहते हैं। अब दूसरा क्या है? आधार, यानी बी सी का मान क्या दिया है? सात सेंटीमीटर। जो बी सी आपका क्या है? आधार है। क्या है? आधार है। अब कह रहा है हमें यहाँ से जब लंब मालूम है, कर्ण आधार मालूम है, जब हम कर्ण निकालते हैं तो कर्ण निकालें कैसे लिखेंगे यहाँ से पाइथागोरस के प्रमेय से। इन्होंने क्या बताया? देखिए समकोण त्रिभुज में दो भुजा का मान ज्ञात हो, दो भुजा का मान दिया हो, जब तीसरी भुजा निकालते हैं फार्मूला बताया गया यहाँ से कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। ये जो फार्मूला है इस फार्मूले को पाइथागोरस प्रमेय लागू किए किस पर? समकोण त्रिभुज पर। तो यहाँ पर जो कर्ण है ना, कर्ण क्या है? एसी है ना, तो लिखेंगे यहाँ से एसी का स्क्वायर बराबर लंब क्या है? ए बी, ए बी इसका भी क्या है? स्क्वायर है, जबकि आधार क्या बी सी है, बी सी का भी स्क्वायर है। अब यहाँ समझेंगे ए सी, ए सी का मान तो दिया नहीं है ना, इसे हमें निकालना है ना, तो ए सी का होल स्क्वायर बराबर ए बी है ना, तो ए बी का मान क्या दिया है? चौबीस सेंटीमीटर। क्या दिया है? चौबीस। इसका भी घात क्या दो है, प्लस बी सी क्या आधार है, आधार दिया सात सेंटीमीटर ना, यानी सात का होल स्क्वायर। तो ए सी का होल स्क्वायर बराबर यहाँ से मिला जब 24 का वर्ग करते हैं, वर्ग में दो बार आपस में गुणा कर देना। जब 24 गुणा चौबीस करते हैं यानी 24 का वर्ग होता है पाँच सौ छिहत्तर। तो यहाँ से सात का वर्ग क्या होता है? उनचास होता है। तो ए सी का होल स्क्वायर बराबर यहाँ से मिला। जब पाँच सौ छिहत्तर में हम उनचास को जोड़ते हैं तब आपको मिलता है कितना? छः सौ पच्चीस मिलता है। क्या मिलेगा? नौ छः पंद्रह, सात चार ग्यारह एक बारह, पाँच एक छः हो गया। यानी जो ए सी का स्क्वायर का मान मिला छः सौ पच्चीस मिला। हमें ए सी बताना है ना, ना कि ए सी का स्क्वायर बताना है। जब यहाँ से वर्ग हटेगा तब दाएं तरफ रूट लगता है और पूरी पूरी संख्या रूट के अंतर्गत आ जाती है। तो ए सी बराबर यहाँ से मिला, ए सी बराबर यहाँ मिला, जब इसका गुणनखंड करते हैं हम 625 का तो 25 गुणे पच्चीस आपको मिलेगा। आपको बताया गया था जब वर्गमूल चिन्ह के अंदर कोई संख्या दो बार लिखा होता है तो वह वर्गमूल से बाहर केवल एक ही बार लिखा जाता है। यानी इसका जोड़ा बन के पच्चीस दो बार आया है ना, एक बार बाहर आ गया। जिस संख्या का जोड़ा बन जाता है वह संख्या रूट वर्गमूल चिन्ह से बाहर आ जाता है। यानी जो एसी का मान 25 सेंटीमीटर आया, ये क्या है? इस समकोण त्रिभुज का कर्ण है। कितना है यहाँ से? 25 सेंटीमीटर। अब आपसे कह क्या रहा है? पच्चीस सेंटीमीटर। अब आपसे कह क्या रहा है यहाँ से? कह रहा है साइन ए कॉस ए, कोण क्या है? ए है। कोण क्या है? ए है ना। अब यहाँ से कह रहा है साइन ए, नीचे लिखेंगे इसलिए साइन ए, फार्मूला क्या बताया गया सामने आपको? एल ए एल अपान के के ए। अब साइन का फार्मूला होता है लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण। तो यहाँ लिखेंगे लंब बटे कर्ण। तो बच्चों बताइए लंब का मान क्या दिया है? चौबीस दिया है, कर्ण का मान दिया पच्चीस है, तो चौबीस बटे पच्चीस यानी लंब का मान चौबीस, कर्ण का मान पच्चीस, ये आपका आंसर हुआ। दूसरा कह रहा है यहाँ से कॉस ए का मान क्या होगा, तो नीचे लिखेंगे इसलिए कॉस ए बराबर कॉस, जब कॉस ऊपर होता है ऊपर से आ जाओ नीचे बीच वाला आधार बटे कर्ण, तो लिखेंगे आधार बटे कर्ण। आधार यहाँ से क्या लिखा है? सात, कर्ण दिया है पच्चीस, तो यहाँ से होगा सात बटे पच्चीस, ये आपका कॉस ए का आंसर मिल गया। अब दूसरा कह रहा है यहाँ से साइन सी कॉस सी का मान क्या होगा, साइन सी और कॉस सी का मान क्या होगा, तो दूसरा पार्ट यहाँ से कह रहा है, दूसरा पार्ट है साइन सी, साइन सी फार्मूला क्या होता है? लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण। तो लंब का मान क्या दिया है? तो साइन सी लंब बटे कर्ण, तो लंब का मान यहाँ से क्या दिया? समकोण त्रिभुज में चौबीस दिया है, कर्ण का मान पच्चीस दिया है ना, तो चौबीस बटे पच्चीस, चौबीस बटे पच्चीस ये आपका आंसर हो गया। अगला कह रहा है यहाँ से कॉस सी, नीचे लिखेंगे इसलिए कॉस सी बराबर फार्मूला होता है आधार बटे कर्ण। आधार क्या दिया है? सात, कर्ण दिया है पच्चीस, सात बटे पच्चीस, सात बटे पच्चीस ये आपका आंसर। तो बच्चों उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर तो यहाँ फार्मूला दिया है, सूत्र लिखा है त्रिकोणमिति का, sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta और कॉट थीटा, यानी त्रिकोणमिति के छह फलन होते हैं जिन्हें sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta और कॉट थीटा के नाम से जाना जाता है। अब हम चलते हैं, अगर बच्चा साइन का फार्मूला कहे, साइन थीटा का फार्मूला क्या होगा? किसका फार्मूला कहे? साइन थीटा का, साइन थीटा का हम समझेंगे यहाँ से एक नाम लिखा है, आसान तरीका आपके सामने है, एल ए एल अपान के के ए, यानी लाल बटे कक्का। क्या लिखा है? लाल बटे कक्का, यानी एल अपान के आपका साइन का फार्मूला होता है, ए अपान के कॉस का फार्मूला होगा, एल अपान ए टेन का फार्मूला होता है। अब हम समझते हैं एल ए के क्या है सब चीज़ें। तो बच्चों एल फार क्या होता है? लंब होता है। क्या होगा? लंब हो। ए फार क्या होता है? ए फार आपका होता है आधार। क्या होगा? आधार होता है। जबकि के फार आपका होता है कर्ण होता है, यानी जो समकोण के सामने की जो भुजा होगी उसे हम कर्ण कहते हैं। तो एल फार लंब होता है, ए फार आधार होता है, के फार कर्ण होता है। अब हम चलते हैं लाल बटे कक्का पर, यानी इसका आसान तरीका है, आसान ट्रिक है। जब साइन कहे, जब साइन कहे, कॉस कहे, जब टेन कहे, यानी इन तीनों में जब कोई मान कहे, जब कोई फलन का मान फार्मूला बताए यहाँ से, तब हम ऊपर से नीचे आएंगे, ऊपर से नीचे आएंगे, ठीक, कहाँ से? ऊपर से नीचे। तो यहाँ पर लिखा है साइन थीटा ना, जब साइन हो, कॉस हो, टेन हो, तब हम फार्मूले को उपयोग करेंगे, ऊपर से नीचे आ जाएंगे। तो जब साइन थीटा यहाँ से लिखा फार्मूला होगा, ऊपर से नीचे आ जाओ। जो साइन थीटा के नीचे क्या लिखा है? एल अपान के है ना, यानी लंब बटे कर्ण है, यानी यहाँ फार्मूला हो जाएगा एल बटे के, तो एल फॉर लंब होता है, एल फॉर लंब होगा, जबकि के फॉर होता है कर्ण होता है। दूसरा यहाँ से लिखा है कॉस थीटा। क्या है कॉस थीटा? जो कॉस है बताया भी मैंने आपको, जब साइन कॉस टेन कहे तब हमें ऊपर से आना है। कहाँ से आना है? ऊपर से आना है। कॉस कह रहा है, नीचे क्या लिखा है? आधार बटे कर्ण, यानी आधार बटे यानी ए अपान के, ए कहते हैं आधार, के फॉर क्या होता है? कर्ण होता है। तीसरा यहाँ पर है टेन थीटा। किसका? टेन थीटा। जो टेन है एल अपान ए के ऊपर है ना, तो L upon A, L for लंब होता है जबकि ए फॉर आधार होता है। ठीक, अब चलेंगे इसके ऊपर सामने हम। अगला क्या है? कोसेक थीटा है। कोसेक थीटा, जब कोसेक कहे या सेक कहे या कॉट कहे तब हमें नीचे से ऊपर जाना है। ये तीर का निशान लगा है ना, जब कॉट सेक और कोसेक कहे तब हमें नीचे से ऊपर जाना है। तो कोसेक कह रहा है यहाँ से ना, जब कोसेक कहे तब हमें नीचे से ऊपर जाना, यानी कर्ण बटे लंब, कर्ण बटे लंब, यानी के, के अपान एल, यानी के फॉर होता है कर्ण होता है जबकि एल फॉर लंब होता है। ये सब क्या है? व्युत्क्रम, यानी साइन थीटा का उल्टा होता है कोसेक थीटा, कॉस का उल्टा है सेक थीटा, टेन का उल्टा होता है कॉट थीटा, या कॉट का उल्टा टेन, सेक का उल्टा कॉस और कोसेक का उल्टा साइन। आपका व्युत्क्रम होता है। जब साइन का फार्मूला होता है लंब बटे कर्ण, कोसेक का होगा कर्ण बटे लंब, कॉस का होता है आधार बटे कर्ण, सेक का होगा कर्ण बटे आधार, टेन का लंब बटे आधार और कॉट का आधार बटे लंब। तो यहाँ पर कोसेक हो गया। अगला लिखा है यहाँ से सेक थीटा। सेक का फार्मूला होता है नीचे से ऊपर जाओ कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे आधार, के फार होता है कर्ण को लिखेंगे कर्ण, ए फार होता है आधार। ठीक, अगला है लास्ट दिया है यहाँ से कॉट थीटा। कॉट, जो कॉट नीचे है ना, जब कॉट नीचे होगा तब हमें नीचे से ऊपर चलना है, यानी आधार बटे लंब, यानी ए अपान एल। ए फार आपका होता है आधार, जबकि एल फार होता है लंब। तो बच्चों उम्मीद करते हैं लाल बटे कक्का की ट्रिक्स से आप इस फार्मूले को याद रखोगे। साइन का फार्मूला लंब बटे कर्ण, कॉस का आधार बटे कर्ण, टेन का लंब बटे आधार, ठीक इसी का व्युत्क्रम कर दीजिए। कोसेक का कर्ण बटे लंब, सेक का कर्ण बटे आधार और कॉट का ए अपान एल अर्थात आधार बटे लंब होता है फार्मूला।